सच्चिदानंद रूपाया विशोत पत्या दिहीत वे तापत्रे बिना साया स्री कृष्णाय बयम्नुमा मैं कमलेस्ट्या सायक प्रोफेसर जो था लाल संस्कृत माविद्याल है मजोलिया पस्ष्यम चमपा रहा मैं आज सात्री प्रितिष्ठा तृतिये खंड के छात्रों के लिए जिनका विशाय व्याकरना है उनको सब्तम पत्र के रूप में बढ़ाई जाने वाले पुस्तत न्यायस्तिधंत मुक्तावले जिनके अंतरगत मैं पदार्थों के भेत पदार्थ कितने प्रकार के होते हैं पढ़ाने जारा हूँ परार्थान भिवजति दरब्यं गुनस तथा कर्मो सामान्यं स्विसे सकं संबायस तथा भाव परार्था स्व्त्य कितिता अत्र सब्तमस्या भावत्व कथनादेव खनं भावत्वं प्राप्तम तेन भावत्वेन प्रधाव उपन्यासो न्वक्रता एत्यच पदार्था बैसे सीके प्रसिद्धा नई आरिकाराम अविरुद्धा प्रति पादितम छेव मेव भाषे अत्यवो पमान चिन्ता मनो शब्त पदार्था विन्यतया सक्षाद्रिश्या दीनाम अत्रिक्त पदार्थत्तुम अश्रंकितम ननु कतमेव एव पदार्था शक्ति साद्रिश्या दीनाम अप्यति दिक्त पदार्थत्त्त्त्त तथाई मन्यादी समवहितेन बन्हीना दाहो न जन्यते तच्छूनी नतु जन्यते तत्र मन्यादीना बन्होँ दान कूला सक्तिर नस्यते उत्तिय जकेन मन्याद्य प्रसारणेन जन्यती ती कल्पते ऐबन सात्रिश्यम अत्रिकत पदार्थं तद्धी न्वखर्शु भाविश्वंटर्भावती सामानेपी शत्वात जता गोत्वम नित्यम तथा अशम अपिति साद्रिशत प्रतीते नाप्य अभावे सत्त्यन प्रतियमानत्वादी दीचयेद। न. मन्याद्य भाव विशिष्ट बन्यादर दाहादिकम प्रति स्वात्तंत्रेन मन्य भावादेर वाह थुत्म कलपते। अने नेव, सामन्यस्य अनन्त सक्तितत प्राग भावद ध्वंश संकल्पना अनुची त्यात, न च उत्यजके सती प्रतिवंधक्षरभावी पी कथंग दाह इति वाच्यम, उत्यजका भाव विस्ष्ट मने भावस्य हेतु त्वात, साद्रिश्यम अपि नौ पलार्थांतरम किन्त तथ भिन्नत्वे सती तद गत भुयो धर्म बत्वम, यथा चंद्र भिन्नत्वे सती चंद्र गताल्लार कर्ट्वादी मत्वम मुखे चंद्र साद्रिश्यम निदे। अब शविशेश कम द्रभ्यं गुनस तथा कर्म सामान्यम शविशेश कम यहाँ जो सविशेश कम विशेश के सहित जो हो वो सविशेश और सविशेश ही सविशेशक है इस बिग्र से परमानों के परस्पर भेद साधक त्वरूप विशेशन से विशेश ही होगा, एवंचा परमानों के परस्पर भेद सिद्धि के लिए विशेश नामक पदार्थ को सुईकार किया गया है द्रब्य, गुण, कर्म, सामान, विशेश, संभाय और अभाब ये साथ पदार्थ न्याय विशेशिक से धन्थ से बताए गया है अब यहां पदार्थान विवजते जो प्रारम में कहा गया है उसका यहां दुतिया का अर्थ विशेश तो है पदार्थान में जो दुतिया का बोवचन है वह विशेश तो है बी उपसर्ग पूर्वक भजदातु कार्थ स्वश्रामवी ब्याहित पदार्थ ताव चेदक ब्याप्य मिथो बिरुद्ध गर्दयावण धर्म प्रकार का ज्यानानंकूलो ब्याबारा है स्ववपद से बी उप्रवक भजदात कार्थ लेना तो होता है तत्समविब्याहित अर्थात उसके समीप उच्चरित पदार्थ पद है उस पदार्थताव चेदक अर्थात पदार्थत धर्म के ब्याप्य मिथो बिरुद्ध परस्पर बिरुद्ध जावत धर्म अर्थात समोस्त धर्म द्रब्यत गोणत आदी धर्म तत्प्रकाड ज्यान अर्थात द्रभ्य गोन कर्म आधी इति आकाड का ज्यान तदनुकु लब्यापार द्रभ्य गोन कर्म इति आधी सब्द प्रियोगर व्यापार यह भी फुर्वक भज धातु का अर्थ है ते प्रत्यय में लट तिंग आख्यात और एक वचन है उसका अर्थ काल कृति और संख्या है सब को मिलाकर यह निश्पन हुआ कि पदार्थ निश्ट जो विशयता उसका निरूपक जो पदार्थ तो ब्याप्य द्रभ्य त्वारी रूप अवांतर धर्म प्रकारक ज्ञान उस ज्ञान के अनुकूल जो ब्यापार तद अनुकूल जो बर्तमान कालिय क्रिती तदवान एकत्व संख्या विशिष्ट ग्रन्थकार स्रीमान विश्वनाथ पंचानन भटाचार्ज है तथाच पदार्थान विशेश्यक पदार्थ त्वावांतर धर्म प्रकारक ज्ञानानुकूल व्यापारानुकूल कृतिमान एकत्व संखा विशेश्टो ग्रंथकार स्रीमान विश्वनाथ पंचानन भट्टाचार्जह इती साथ वोधा अब पदार्थों का नाम बताकर उनका विभागवत कहा जाता है द्रव्य गून कर्म सामान विशेश शंबाय और अभाव ये साथ पदार्थ हैं इनमें सातमा पदार्थ अभाव है या कहने से ग्यान तो होता है कि बांकी के च्छापदार्थ भाव शुरूप हैं और च्छापदार्थों के लिए ये भाव हैं या अलग से कहने की आवस्यक्ता नहीं है ये सात पदार्थ बैसेशिक अर्थात कनाद के द्वारा कनाद रचित सास्त्रों में प्रिसिद्ध है और गोतम के मत के अनुवाई गोतम के अनुवाई नयायकों को भी सम्मत है कनाद मुनिकृत सुत्र भाव में प्रिसिद्ध है और गोतम अनुवाई नयायकों को भी सम्मत है कनाद मुनिकृत सुत्र भाव में भी उनका प्रतिपादन अच्छी तरह क्या है अतेव मुलभूत साथी पदार्थ होने के कारण चिंतामनी नाम ग्रंथ के उपमान खंड में सक्त पथासादरिष इन दो पदार्थों को उक्त साथ पदार्थ से भिन्द होने की प्रभाकर मिमांग सक मत्से संका की है परंत पदार्थ तो साथी है अब प्रफाकर मिमांग सक्ती संका कि सक्त्य और साद्रिश इन दो अधिक अथा साथ पदार्थों की अपिक्षा अतिरिक्त पदार्थों की संभावना रहते पदार्थ साथ है या कहना अंचित है उक्त दो पदार्थों सक्त्य और साद्रिश की अधिक संभावना उपपादन करते हैं ता था ही थे अगनी के समीप रहने पर दाह के समीप रख दिया जाए तो अगनी से अगनी के समीप रहने पर दाह था उस्मा होता है परंत दाह के प्रतिवधक चंद्रकांत मनी को जड़ी अगनी के समीप रख दिया जाए तो अगनी से दाह नहीं हो पाता है। अर्थात अगनी की दाह कत्व सक्ति नस्ट हो जाती है और उस चंद्रकांत मनी को उस अगनी के समीप से हटा लिया जाए तो पुनह अगनी से दाह उश्मा होने लगता है अतह चंद्रकांत मनी के रहने पर भी जती जडि उत्यजक चंद दाह प्रतिबंधक के भी प्रतिबंधक को उहां रख दिया जाए तो भी अगनिसे दाह होता है तात पर दिया है कि उत्यजक मनी के जूग से अथवार दाह प्रतिबंधक मनी के हटा लेने से दाह होता है अर्थात उत्यजक मनी के समीप रहने पर या प्रतिबंधक मनी के हटा लेने पर अगनि में दाहकता सक्ति उत्पन होती है और प्रतिबंधक मनी के रहने पर अगनि की दाह सक्ति नस्ट हो जाती है यह कल्पना किया सकती है अता सक्ति एक अधिक पदार्थ है यह सिद्ध होता है इस उप्रकार उत्यजग का लक्षन यह है कि प्रतिबंध कोटी प्रविष्टाब भाव प्रतियोगित्व मुत्यजग कत्वम कार्ज की प्रतिबंध कोटी में प्रविष्ट जो अभाव है उस अभाव का जो अभाव का जो प्रतियोगी पना है उसका नाम उत्यजग है जैसे उत्यजग रूप सुर्जिकांत मनि अथवा मंत्रादिकों का अभाव उस दाह रूप कार्ज के प्रतिबंध कोटी में प्रविष्ट है उस प्रतिबंध कोटी में प्रविष्ट अभाव का प्रतियोगी पना उन उत्यजग रूप मनि मंत्रादिकों में है यही उन मनि मंत्रादिकों में उत्यजग पना है अब यहां संका होती है कि यदि सक्ति उस साथ पदार्थों के अंतरगत है तो या भीन है यदि भीन है तो उसका प्रवाण क्या है उसका समाधान सक्ति को साथ पदार्थों से भीन सिध्य करते हैं सक्ति सब्ध पदार था भिन्न उक्त सब्ध पदार छे सु अंतर भूत तत्वात तथा ही सक्ति ही न तावत द्रभ्यात्मिका गुणाद बृतित्वात अतेव न गुनात्मिका कर्मात्मिका वा गुनात्य बृतित्त्त्त ना पी सामन्य विशेश संबाय रूपा उत्पत्य मत्वेशत्य बिनासित्त्त्त ना पी अभाव रूपा सत्वेन प्रतिय मानत्त्त्त अब गुन कर्माधिकों में प्रिछिवी आधि द्रभ्य नहीं रते और सक्ति तो उन गुण कर्म आदिकों में भी रहती है तह वो शक्ति गुण या कर्म रूप नहीं है सामान ये विशेश संभाई अत्यंता भाव अन्योन्या भाव इन पदार्थों का उत्पति या बिनास नहीं होता किन्त सक्ति तो उत्पति बिनास सालिनी है तथे वह सक्ति की उत्पति होने से अनादि प्राग भाव रूप भी नहीं है जद्यप सामाई का भाव का उत्पत्य बिनासुआ करता है तथाथ शक्ति तो भावपदार्थ है अत्ता सक्ति उक्त साथ पदार्थों के अत्रिक्त एक अधिक भावपदार्थ की रूप में शिद्धो रही है अब इसी प्रकार शाद्रिश्य हर्थात समानता और तुलिता भी पूर्वोक्त साथ पदार्थों की अपेक्षा अधिक पदार्थ है उसे अत्रिक्त अधिक पदार्थ मानने में जुक्ति यह है कि पूर्वोक्त च्छा भावपदार्थों द्रव्य गुन कर्म सामान विशेश और समभाई में से किसी में भी उसका अंतरभाव नहीं हो रहा है अत्र उक्त द्रव्यारि छफ भावपदार्थों के अत्रिक्त साद्रिस से भी एक अधिक भावपदार्थ के रूप में से दोड़ा है जैसे क्योंकि जैसे गोत्व जाति भीन है जैसे अस्वत्व जाति भी नित्य है यह अनुभव सभी को होता है शाद्रिस से नित्यत सामान अस्वत्व आदि जाति के उपर रहता है इस कारण यह नियम सिद्ध होता है कि जो पदार्थ सामान से अथवा तदितर स्थल में रहे वह पूर्वुक्त छप पदार्थों में नहीं आ सकता यह साद्रिस से तो सामान और तदितर में रहता है अतह पूर्वुक्त छप पदार्थों के अंतरगत नहीं हो सकता उसी तरह शाद्रिश्य अभाव पदार्थ में भी शाद्रिश्य अभाव पदार्थ के भी अंतरगत अभाव पदार्थ के भी अंतरगत अभाव पदार्थ नहीं हो सकता क्योंकि अभाव अशत्वरूप है और द्रिश्य बस्तुरूप भी नहीं है किन्तु साद्रिष्य, तो यह उसके सद्रिष्य है, इस सद्व्यवहार से प्रतीत होता है, अत्व साद्रिष्य को अवहाब के अंतरगत नहीं कर सकते, तस्मात सक्ति और साद्रिष्य, यह दो अधिक पदार्थ हैं, यह सुईकार करना चाहिए, किन्तु यह कथन उचित नही क्योंकि प्रतिवंधक मनी के अभवाव सहित अगनी अर्थात चंद्रकांत मनी संग्यक प्रतिवंधक सुन्यकाल का अगनी दाह के प्रतिकारण है या मनी का अभव अथवा केवल अगनी ही दाह के प्रतिकारण है इस प्रकार के कार्जिक कारण भाव की यहां कल्पना करनी च अब यहां है जो थात्पर्ज उत्तेजक रूप मनिमंत्रादिकों के अभाव से विशिष्ट जो मनिमंत्रादि हैं वे मनिमंत्रादि उन दाह रूपकार्ज के प्रतिवंधक हैं उन प्रतिवंधक मनिमंत्रादि का अभावि सुदाह के प्रतिकारण है उन प्रतिवंधक के पूर्व रूप की निभ्रिति पूरवक अर्थात बन्नी के अर्थात बन्नी में रखे हुए घटादिकों के पूर्व स्याम रूप नस्ट होने पर भी जो रूपांतर की उत्पति है अर्थात जो रख्त रूप उत्पन होता है अगनी में के दाहकता सक्ति में जो लालीमा है होती है उसी को दाह करने की सक्ति है अर्था वह दाहकारणी भूत बिशेश्टा अभाव कहीं तो बिशेश मात्र के अभाव से होता है और कहीं विशेशन विशेश्ट दोनों के अभाव से होता है जहां बढ़णी के समीप प्रतिबंधक मनिमंत्रादी के विध्यमान है तत्ता उत्यजक मनिमंत्रादी भी विध्यमान है वह दाहुप कार्ज की उत्पत्य होती है अब यहां स्विकार करने से ही यदि सामन ये ऐसा अर्थात निर्वा हो शकता है तो अनन्ति सत्य उनका ध्वंस तथा उनके प्राग भाव की कलपना करके बैठना उचित नहीं है यह प्रभाकरारी मिमांग से को की अधिक पदार्थ कलपना अंचित है अब यहां संका होती है कि प्रतिबंधक मनी का अभाव दाह की प्रतिकारन है एसा माने तो कदाचित उत्तेज़क सुर्जकांत मनी को अगनी के निकट रखने पर तथा प्रतिबंधक मनी चंद्रकांत के रहने पड़ी दाह होता है किन्तो आपके नयारिकों के कथना अनुसार दाह नहीं होना चाहिए क्योंकि प्रतिबंधक मनी तथा उत्तेजक मनी इन दोनों के होने पर प्रतिबंधक मनी के अभाव रूप कारण शंप्रति तो वहाँ है ही नहीं अब समा उसका समारहन ये दिया जाता है कि यह संका ठीक नहीं क्योंकि उत्तेजक सुन्ने काल का मनी दाह के प्रतिबंधक होता है यहां उत्तेजक सुन्ने काल के मनी रूप प्रतिबंधकता का अभाव दाह के प्रतिकारण है इस प्रकार कारिकारण भाव की हिमकल्पना करते हैं इससे उपर जुक्त संका का समारहन हो जाता है अर्थात पूर्वक्त प्रसंग नहीं आता है इसलिए सक्तिय अधिक पदार्थ नहीं है उसी तरह साद्रिश्य भी अधिक पदार्थ नहीं है वह तो उपमे में रहने वाला एक धर्म है जैसे मुख में चंडर का साद्रिश् मुख रूप उपमे एमे रहने वाला आहलार गत्व जो धर्म है वह साद्रिश्य है वह शाद्रिश्य घटक धर्म नहीं इन धर्म कहीं जाती रूप होता है जैसे घट सद्रिशा पटा यहां कहीं उपाधी रूप होता है जैसे यथा गोत्वम दित्यम तथा अस्वत्वम अपि अता साद्रिशे भी अधिक पदार्थ नहीं है या सिद्ध हो जाता है इस प्रतार आज के पाठ को यहीं भी राम दिया जाता है नमस्कार